दोस्तों, आज के ये वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पे जो आप में से कई varicose vein patients ने बार बार हमसे पूछा है कि अगर varicose veins है तो डाइट में क्या चेंज करें या क्या डाइट ले दिन भर। सो, मैंने इस वीडियो को बहुत सारे चैप्टर्स में डिवाइड कर दिया है। चैप्टर्स और उनका टाइमलाइन आप देख सकते हो। कोई भी चैप्टर मिस मत कीजिएगा क्योंकि हर डाइट का पहलू इंपॉर्टेंट है। सिर्फ फ्लेवोनॉइड्स लेके नहीं चलेगा, सिर्फ fibre rich fruit लेके नहीं चलेगा, सब चीज़ पे फोकस करोगे तब जाके आराम आएगा और varicose veins progress नहीं होगा। सो, चैप्टर्स में बढ़ने के पहले खुद को इंट्रोडक्शन दे दूँ आप में से जो लोग नए हैं उनके लिए। मैं हूँ Dr. Gaurav Gangwani, एक board certified intervention radiologist और एक varicose veins expert. मैं सौ प्रकार की बीमारियों का बिना किसी सर्जरी, एंजियोग्राफी से minimally invasive तरीके से एक सुई से और एक वायर से ट्रीटमेंट करता हूँ varicose veins, जिसमें से one of the most common diseases है जिसका मैं इलाज करता हूँ। So without wasting time let's jump to diet and varicose veins and understand. So सबसे पहला chapter, bioflavonoids and vein health. दोस्तों, बायोफ्लेवोनॉइड्स कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स हैं ऐसे प्रकार के जो कलर्ड फ्रूट्स और कलर्ड वेजिटेबल्स में मिलते हैं। ये बहुत अच्छे हैं varicose vein patients के लिए क्योंकि ये सबसे पहले इन्फ्लेमेशन कम कर देते हैं जिससे वाल्व डैमेज हो रहा है। ये वीनोटॉनिक्स है, वेन की टोनिसिटी बढ़ा देते हैं। जो वेन्स में दूषित पदार्थ हैं, फ्री रेडिकल्स, टॉक्सिन्स, ये उनको काउंटरएक्ट करते हैं, तो उसके वजह से जो स्किन डैमेज हो रहा है, घाव बन रहे हैं, उसका फ्रीक्वेंसी, एक्सटेंट सब बहुत कम हो जाता है। ये साथ में जो and free radicals valve damage कर रहे हैं उनको भी कम कर देते हैं। इसलिए बहुत स्टडीज़ ने दिखाया है कि जब हम टैबलेट्स देते हैं जिसमें ये बायोफ्लेवोनॉइड्स होते हैं फ्रूट्स से निकाले हुए, वो टैबलेट्स जब पेशेंट नब्बे दिनों तक कंज्यूम करता है उसका वेन प्रॉब्लम सिक्सटी सेवेंटी परसेंट कम हो जाता है, घाव हील हो जाता है, बहुत फ़ायदे होते हैं। बट क्यों टैबलेट का सेवन करना है? शुरुआत में ठीक है एक बोलस सप्लीमेंटेशन के लिए, पर मेंटेनेंस के लिए क्यों ना हम डायरेक्ट वो फ्रूट्स ले जिससे ये टैबलेट के केमिकल्स निकाले जाते हैं। कौन से फ्रूट्स है ये? जो भी नेचर में कलर्ड फ्रूट्स और वेजिटेबल्स है वो, जैसे कि चेरीज़ और बेरीज़। यस, इनमें बहुत ज़्यादा मात्रा में बायोफ्लेवोनॉइड्स होते हैं जो वेन हेल्थ में बहुत लाभदायक हैं। बट हमारे इंडियन नॉर्मल फ्रूट्स कम नहीं है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एग्जॉटिक फ्रूट्स चाहिए। सीजनल फ्रूट्स जैसे कि एप्पल्स और साइट्रस फ्रूट्स जैसे ऑरेंजेस, ये भी बहुत अच्छे हैं। इनफैक्ट मैक्सिमम दुनिया के बायोफ्लेवोनॉइड केमिकल्स जैसे डायोस्मिन, वेनोस्मिन, वेनफ्लक्स में साइट्रस फ्रूट एक्सट्रैक्ट होते हैं। ऑरेंजेस से ही बायोफ्लेवोनॉइड्स एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं और ये टैबलेट्स बनाई जाती हैं। And lastly green leafy vegetables, again coloured leafy vegetables जैसे कि स्पिनच, केल, ये बहुत अच्छे हैं। इसमें हाई अमाउंट्स ऑफ बायोफ्लेवोनॉइड्स होते हैं। ये सारे फूड्स को आप अपने डाइट में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। कैसे इनकॉर्पोरेट करें अपने डाइट में? बहुत सिंपल है दोस्तों। फ्रूट्स का आप मॉर्निंग में आप ऑफकोर्स एप्पल्स, ऑरेंजेस को डायरेक्ट फ्रूट्स कंज्यूम कर सकते हो। मैं रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि I always feel कि फाइबर, न्यूट्रिएंट सब पूरे मिलते हैं फ्रूट्स में, पर ओकेजनली आप जूसेस ले सकते हो इनके। आप बेरीज़ को शेक फॉर्म में ले सकते हो। अगर आप दूध के साथ मिला के विरुद्ध आहार नहीं करना चाहते हो तो आप कोकोनट मिल्क या वेगन मिल्क्स ले सकते हो, आलमंड मिल्क वगैरह, उसमें मिला के शेक्स के फॉर्म में कंज्यूम कर सकते हो।
एंड ऑफकोर्स आप वेजिटेबल, सॉटेड वेजिटेबल फॉर्म्स या ड्रेसिंग्स ऑन सैलड के फॉर्म में भी ले सकते हो। बहुत एंटीऑक्सीडेंट रिच और लाभदायक होगा। रेगुलर कंजम्पशन से आप बहुत मेजर डिफरेंस फील करोगे आपके वेन हेल्थ में। वेल, बहुत हो गई बात कलर्ड सब्सटेंसेस और बायोफ्लेवोनॉइड्स की। Let's shift our chapter and jump on to the next chapter which is on fibre rich foods. So दोस्तों, बात करते हैं कैसे फाइबर बहुत इंपॉर्टेंट है वेन हेल्थ के लिए। जितना आप फाइबर रिच फूड कंज्यूम करेंगे उतना आपका डाइजेस्टिव सिस्टम बेटर रहेगा। अ, इसका इनडायरेक्ट और डायरेक्ट कनेक्शन है वेन हेल्थ के साथ। डाइजेस्टिव सिस्टम बेटर होने से कॉन्स्टिपेशन बिल्कुल नहीं होगा, इससे वेन हेल्थ अच्छा होगा, ओवरऑल न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन बेटर होगा। सो, बहुत सारी स्टडीज़ ने ये लिंक किया है कि कैसे डाइजेस्टिव हेल्थ से वेन हेल्थ बेटर होता है एंड वाइस वर्सा, अगर डाइजेस्टिव हेल्थ ख़राब है तो varicose veins ज़्यादा डेवलप होती हैं। इनफैक्ट आयुर्वेद के बहुत शास्त्रों में एनिमाज और डाइजेस्टिव हेल्थ को इम्प्रूव करके varicose veins पूरी तरह ठीक किया गया है। एनेक्डोटल रिपोर्ट्स है, मैं कोई मेजर क्लेम्स नहीं कर रहा हूँ जब तक रैंडमाइज ट्रायल्स या हाई लेवल एविडेंस नहीं आता है। But point is, digestive health is not only your second brain, like Doctor Pal says, it is also your second blood vessels. So focus on your digestive health ताकि वेन हेल्थ अच्छा रहे और varicose vein ज़्यादा ना हो। सो, क्या सोर्सेज है फाइबर के? वेल, वेजिटेबल्स और फ्रूट्स अगेन best सोर्सेज है फाइबर्स के। सिर्फ बायोफ्लेवोनॉइड्स ही नहीं, हमारे फ्रूट्स में जैसे कि एप्पल्स, पियर्स बहुत अच्छा फाइबर कंटेंट है। हमारे सारे वेजिटेबल्स में अच्छा फाइबर कंटेंट है, Indian seasonal locally grown vegetables, and आप इसे काफ़ी मात्रा में कंज्यूम कर सकते हो। कुछ ग्रेन्स में अच्छा फाइबर कंटेंट होता है जैसे ओट्स और bran, specially oats, and finally legumes और लेंटिल्स में फाइबर्स होता है। सो पॉइंट इज़, जब भी आप कोई मील प्लान करो, मॉर्निंग में ऑफकोर्स आप ओट मील ले सकते हो, अच्छा फाइबर कंटेंट है। दोपहर को, शाम को जब भी आप मील्स प्लान करते हो अपने लंच या डिनर, तब आप ग्रेन्स को थोड़ा कम कर दो, बिकॉज ग्रेन्स में बहुत फाइबर नहीं होता है, नॉर्मल ग्रेन्स में, नॉट होल ग्रेन्स। साथ में सलाड्स और सूप्स बढ़ाओ, वेजिटेबल्स और दाल इसकी मात्रा बढ़ाओ। हमेशा रोटी और चावल पे मत फोकस करो, इससे कार्बोहाइड्रेट भी कम होगा और फाइबर रिच फूड्स बढ़ेंगे डाइट में, बहुत लाभदायक होगा एंड आई एम श्योर आपको इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। बट सिर्फ हाई फाइबर डाइट के साथ साथ हाई हाइड्रेशन भी ज़रूरी है, क्योंकि पानी का इंटेक नहीं बढ़ाएंगे तो गट के लिए मुश्किल हो जाएगा फाइबर एब्जॉर्प्शन। तो पानी भी काफ़ी मात्रा में लिए, या चाहे डायरेक्टली या indirectly, uh, water rich cucumber, watermelon, uh, soups and various तरीक़ों से। सो, अब फाइबर का टॉपिक ख़त्म करके अगेन शिफ्ट करते हैं chapter and let's move on to foods rich in high potassium. दोस्तों, पोटेशियम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है वेन हेल्थ में। क्या है, बॉडी में जो नमक होता है सोडियम, उसका काम है वाटर रिटेंशन। जितना वाटर रिटेंशन होगा उतना वेन्स पे प्रेशर बढ़ेगा, वाल्व जल्दी डैमेज होंगे। पोटेशियम सोडियम को बैलेंस करके वाटर रिटेंशन नहीं होने देता है। इसलिए अगर आप ऐसे पदार्थ लेंगे, खाद्य पदार्थ सेवन में जो पोटेशियम रिच है, तो उनसे वेन हेल्थ बहुत इंप्रूव होगी, क्योंकि वाटर रिटेंशन कम हो रहा है, पैरों में swelling भी कम होगा, जो varicose veins का स्टेज थ्री है। सो कौन से फूड स्टफ्स में पोटेशियम होता है? अगेन आपको लगेगा ये हर चीज़ में सेम बोलता है, बट एक्चुअली कुछ food stuff super food stuffs है और उसमें सारी चीज़ें होती है, बायोफ्लेवोनॉइड्स, फाइबर, पोटेशियम।
और एक है उसमें से स्पिनच और केल, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स। इसलिए माँ बाप बचपन में ऐसे ही बार बार नहीं कहते कि बच्चों को ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खिलाओ। इतने सारे कार्टून्स, पॉपाई वगैरह ऐसे ही नहीं बने कि सिर्फ ग्रीन लीफी वेजिटेबल खाने से बाइसेप्स बनते हैं, एक्चुअली उससे ये सारी चीज़ें मिलती हैं। तो potassium rich foods are green leafy vegetables like spinach and kale, many fruits like bananas and apples, and even इसमें डेफिनेटली नट्स का रोल आता है, आलमंड्स एंड वॉलनट्स। रोज़ रात को भिगो के पाँच आलमंड्स, दो तीन वॉलनट लेना मत भूलिए। पोटेशियम रिच है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और एंटी इन्फ्लेमेटरी सब्सटेंसेस भी होते हैं, बहुत फ़ायदा देगा। ये हम सब जानते हैं हमारे पुराने साइंसेस से भी। सो, दोस्तों, लेकिन इसे बैलेंस करना ज़रूरी है। सीधी सी बात है, सुबह आप फ्रूट मील ले सकते हो या फिर आप ओवरनाइट सोक्ड नट्स भी ले सकते हो। लंच और डिनर में आप ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हमेशा ऐड करें, चाहे सलाद फॉर्म में चाहे सब्जी फॉर्म में, ये भी बहुत हेल्प करेगा और पोटेशियम को पूरे दिन भर में बैलेंस रखेगा आपके लिए। बट ऑफकोर्स अगर आपको कोई मेडिकल disease है जैसे किडनी इश्यूज़, तो हाई पोटेशियम नुकसान दे सकता है, बॉडी मेटाबॉलिज्म, इलेक्ट्रोलाइट, नमक का बैलेंस ख़राब कर सकता है। आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर से मिलके फिर डिस्कस करना है कि क्या मैं इनका सेवन कर सकता हूँ। नहीं तो नॉर्मल लोग अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा फ्रूट्स और लीफी वेजिटेबल खाएंगे तो उनको फ़ायदा ही मिलेगा, नुकसान कभी नहीं होगा। सो, दोस्तों, हमने इतनी सारे खाने की बात की, लेकिन जैसा हमने डिस्कस किया बीच में, खाने के अलावा पानी बहुत इंपॉर्टेंट है। So let's shift to our next chapter which is hydration. Hydration बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जितना आप डिहाइड्रेटेड रहोगे उतना ब्लड विस्कस या गाढ़ा बन जाएगा, उतना वेन पे ज़्यादा प्रेशर आएगा और वेन हेल्थ ख़राब हो सकती है, वेल डैमेज हो सकते हैं, ब्लड पूल होगा ग्रेविटी से, varicose veins के सिम्टम्स, लक्षण बढ़ेंगे, कॉस्मेटिक प्रोमिनेंस बढ़ेगा। सो बहुत ध्यान देना इन चीज़ों पे। पानी का इनफ मात्रा में सेवन करें, दिन में दो से तीन लीटर या आठ ग्लास तो पीना है। अगेन आप अपने बॉडी का सुन सकते हो, जब भी प्यास लगे पीना है, आप प्यास को कंट्रोल करना है या अवॉइड नहीं करना है, एक बॉटल साथ में रखें। सुबह उठते ही बहुत लोग एक लीटर सेवन कर लेते हैं, दिन भर में एक बॉटल साथ रखते हैं और शाम को इंटेक कम कर देते हैं। इस प्रकार से दो से ढाई लीटर हो जाता है। ये एक अच्छा टेक्निक है करने का। डिहाइड्रेशन के साइंस या लक्षण पे ध्यान दें। अगर होठ सूख रहे हैं, पेशाब डार्क हो रहा है, सर दर्द हो रहा है, टायर्डनेस है, ये सारे डिहाइड्रेशन के साइंस हैं। इसका मतलब पानी कम है, आपको पानी पे फोकस करना है। ऑफ कोर्स आजकल जो नया ट्रेंड आ रहा है कि एक गैलन या दस लीटर पानी पीना है बॉडी बिल्डर्स की तरह, वो भी मत कीजिए। एक साथ इतना ओवर हाइड्रेशन नुकसान पहुंचा सकता है नमक को डाइल्यूट करके। दो से तीन लीटर एक अच्छा नंबर है और मॉडरेशन में है। बॉडी की सुनिए, प्यास लगे पानी पीजिए, बहुत ज़्यादा कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, बट मिनिमम दो लीटर के ऊपर जाना है, ये भूलिए मत। बट पानी आप चाहे डायरेक्ट फॉर्म में लो, चाहे cucumber, watermelons, herbal teas indirect form में लो, कैफीन और अल्कोहल अच्छे सोर्सेज नहीं है पानी के। आप कहोगे इसमें भी बहुत पानी है, आप हमेशा चाय और अल्कोहल के दुश्मन क्यों हो? दोस्तों ये साथ में डायूरेटिक्स है, ये यूरिन का प्रेशर और यूरिन की फ्रीक्वेंसी बहुत बढ़ाते हैं, इसलिए इनका सेवन किया जाता है स्टोन्स को निकालने के लिए।
पर क्योंकि ये यूरिन को बहुत फास्ट निकालते हैं सिस्टम से, तो इसलिए डिहाइड्रेशन बढ़ा सकते हैं। आपने पिया एक कप कॉफ़ी या मे बी एक पैग अल्कोहल, पर उससे यूरिन इतना आया कि वो तो निकल गया, साथ में बहुत सारा पानी साथ में खींच ले गया। तो ये डायूरेटिक्स का सेवन नहीं करना है, इससे डिहाइड्रेशन बढ़ेगा। वेल, खाने की, पानी की बहुत चीज़ों की बात कर ली, क्या क्या सेवन करना है, अवॉइड क्या करना है ताकि वेन हेल्थ ना खराब हो, वो भी बहुत ज़रूरी है। So let's shift on to foods that you have to avoid in this chapter. So सबसे पहली चीज़ जो अवॉइड करनी है वो है फूड्स जो सॉल्ट में बहुत हाई है। ऑफकोर्स खाने में बहुत ज़्यादा नमक यूज़ नहीं करना है, बस टेस्ट मात्रा जितना चाहिए उतना, बट जो खाद्य पदार्थ में बहुत ज़्यादा सॉल्ट है वो अवॉइड करना है, specially processed foods, packed chips या कोई भी पैक्ड नमकीन, कैंड सूप्स, ये जो भी कैंड प्रोसेस्ड पैक्ड चीज़ें आती हैं ना, इन सब में बहुत सॉल्ट डाला जाता है टेस्ट के लिए, बिल्कुल इससे दूर रहिए। जितनी बार आप एक पैकेट छीलोगे आप अपने वेन का एक वाल्व छील रहे हो, ये नहीं करना है। सेकंड चीज़ जो अवॉइड करनी है वो है शुगरी फूड्स या रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स। जी हाँ दोस्तों, सो पेस्ट्रीज, बेकरी प्रोडक्ट्स, ये सब में बहुत सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, कॉम्प्लेक्स भी नहीं, एंड uh, बहुत शुगर होता है कैंडीज़, पेस्ट्रीज़, केक्स, इन सब में। सो चॉकलेट्स, इन ये सब अवॉइड करनी है। कोकोआ अच्छा है वेन हेल्थ के लिए, बायोफ्लेवोनॉइड एंटीऑक्सीडेंट है, पर जो बाकी शुगर एडेड है वो अच्छा नहीं है। ऑफकोर्स बोलने की ज़रूरत नहीं है, सॉफ्ट ड्रिंक्स, अलग अलग बेवरेजेस नहीं लेने हैं, उसमें बहुत ज़्यादा शुगर होता है, आ, बहुत दिक्कत आएगी। वो दो सेकंड के प्लेजर की वजह से इतना ज़्यादा हेल्थ पे इशू होगा। इंसुलिन स्पाइक्स और बाकी ऑर्गन्स पे भी परेशानी होती है, सिर्फ वेन्स पे नहीं। जो हम ऊपर के चैप्टर्स में बात कर चुके हैं, अल्कोहल और कैफीन, ये दो चीज़ें डेफिनेटली अवॉइड करनी है। अल्कोहल तो डायरेक्टली वेन डायलिटेशन करता है और varicose veins के लक्षण को एक्सेसरबेट या इंक्रीज़ करता है, और ये दोनों ही चीज़ें डायूरेटिक्स हैं, काफ़ी मात्रा में वाटर लीकेज कराती है, पेशाब की फ्रीक्वेंसी बढ़ा के, क्वांटिटी बढ़ा के, जिससे अगेन डिहाइड्रेशन होता है और varicose vein symptoms एग्रावेट होते हैं। अगर लेना ही पड़े तो बहुत मॉडरेशन या कमी में, और साथ में काफ़ी पानी का सेवन करें ताकि जो डिहाइड्रेशन या डायूरेसिस हो रहा है वो कवर हो जाए। Last but not the least, trans and saturated fat से दूर रहना है। रिफाइंड ऑयल मैं नहीं रिकमेंड करता हूँ, उससे अच्छा फिल्टर्ड ऑयल, कच्चे घानी का तेल बेटर होता है। कोई भी फ्राइड फूड, चाहे वो घर पे ही बना हो या बाहर हो, समोसे, वड़े, आई वुड नॉट रिकमेंड, बिल्कुल नहीं रिकमेंड करूँगा। आप कभी-कभी कैलोरी चार्ट्स देखिए, मैं एक हॉस्पिटल में कैलोरी चार्ट देख के शौक हो गया। ढोकला में 100 ग्राम में 100 किलो कैलोरीज थे, जबकि वही बाजू में भजिए पड़े थे उसके हज़ार से ज़्यादा किलो कैलोरीज थी 100 ग्राम में। सो सोचिए हम कितना फ्रीक्वेंटली कभी-कभी भजियों का सेवन करते हैं, but fats are not good. Definitely butter, margarine ये सब भी नहीं लेना है, हेल्दियर फैट ऑप्शंस बेटर है, जैसे ऑलिव ऑयल, एवोकाडो ऑयल, कच्चे घानी का तेल कोई भी फॉर्म में, घी जो देसी गाय का ए टू घी है जो बिलोना मेथड से बनाया हुआ है, ये सारे अच्छे ऑप्शंस हैं। एंड अगेन बट ये भी मॉडरेशन में, अगर एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा नहीं है तो बहुत ज़्यादा इसका कंजम्पशन नहीं रखना है। तो दोस्तों हमने इतने सारे चैप्टर्स की बात की, कैसे वो खाद्य पदार्थ का सेवन करना है जो varicose vein health में बहुत अच्छे हैं, कैसे कुछ चीज़ें अवॉइड करनी है, हाइड्रेशन का क्या रोल है, लेकिन क्या कभी डाइट से पूरी तरह कोई disease ठीक हुआ है? साथ में बहुत सारे lifestyle चेंजेस, exercise, बहुत रिकमेंडेशंस होते हैं। Varicose veins कोई अलग चीज़ नहीं है। इसलिए मैं आपसे एंड स्क्रीन पे दो वीडियो शेयर कर रहा हूँ। पहला वीडियो lifestyle चेंजेस जो करने चाहिए varicose veins patients ने, पांच मेन lifestyle चेंजेस जिससे बहुत फ़ायदा होगा। एंड सेकेंड वीडियो एक कंप्लीट योगा exercise रेजिमेंट जो अगर आप डेली तेरह मिनट करें तो वेन हेल्थ बहुत अच्छी होगी, ब्लड ऊपर पंप होगा एंड आप डिफरेंस फील करोगे तीन महीने में। लोगों ने हमें एक हफ्ते में मैसेज किया है कि मेरी वेन हेल्थ एटी परसेंट बेटर हो गई है। सो I hope दोनों वीडियोस का फ़ायदा उठाएं। सुरक्षित रहिए, सशक्त रहिए।